Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप can can लगाकर अपना lehenga कैसे रेडी कर सकते हैं और इस तरीके से आप अपनी कोई भी पुरानी skirt या फिर पुराने लहंगे को और ज़्यादा घेर वाला और ज़्यादा फ्लफ़ी दिखा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लुक आता है सिंपल एक can can net use करने से। और इसको लगाने का जो तरीका है वही मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। और इस लहंगे का फुल cutting and stitching भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, उसका लिंक आपको दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर नेट का कपड़ा लिया है, करीब पाँच मीटर का नेट का कपड़ा लिया है, क्योंकि हम खूब घेर वाली यहाँ पर ड्रेस बनाने वाले हैं। और अस्तर के लिए कपड़ा जो लिया है मैंने वो भी मैंने पाँच मीटर लिया है, क्योंकि हम यहाँ पर दो लेयर्स में अस्तर की कटिंग करेंगे। सो, पहली जो लेयर होगी वो हमारी नेट के नीचे आएगी और उसके नीचे वाली जो हमारी लेयर होगी वो हमारी can can वाली लेयर होगी। तो इसलिए हमें दो लेयर्स में अपने अस्तर की कटिंग करनी है, लाइनिंग की कटिंग करनी है। इसलिए हमने यहाँ पर पाँच मीटर का ये कपड़ा लिया है और उसके साथ साथ लिया है हमने can can. Can can भी मैंने साढ़े तीन मीटर लिया है गाइस। सबसे पहले हम लाइनिंग की कटिंग करेंगे। उसके लिए देखिए कपड़े को इस तरीके से बिल्कुल खोल लीजिए और यहाँ पर हमने पाँच मीटर का कपड़ा लिया है, इसलिए हम यहाँ पर अम्ब्रेला में कटिंग करने वाले हैं। और अम्ब्रेला से कटिंग करेंगे तो आपका जो घेर है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आएगा। सबसे पहले पूरे कपड़े को हमने खोल लिया है, इसके दोनों किनारों को हम इस तरीके से पकड़ लेंगे और बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल बीचों बीच में से हम फोल्ड करेंगे दोनों किनारों को मिलाते हुए। कपड़े को हमने केवल एक बार इस तरीके से बीचों बीच में से फोल्ड कर लिया है। अब देखिए इसको हमें तिकोना इस तरीके से फोल्ड करना है। यहाँ पर आपको पूरा नीचे तक इसे ले जाना होगा, यानी कि इसे हमें देखिए तिकोना फोल्ड करना होता है। अम्ब्रेला जब भी हम कटिंग करते हैं तो इसी तरीके से आपको फोल्ड करना होता है। अब इसको हम जो हमारा फोल्ड वाला साइड है उसको अपनी तरफ घुमा लेंगे और इसको बिल्कुल सीधा यानी कि स्ट्रेट करके बिछा लेंगे। ये हमारा बिल्कुल ओरेप में कटिंग होता है और इसी को हम अम्ब्रेला कटिंग बोलते हैं गाइस। तो इस तरीके से देखिए हमने इसको बिछा लिया है। अब ऊपर वाली साइड की तरफ से हम अपनी कमर के लिए निशान लगाएंगे। ध्यान रखिए आपको हिप का निशान नहीं, आपको कमर का निशान लगाना है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारी कमर है वो है तीस इंच, उसका एक चौथाई करेंगे तो हमारे पास आएगा साढ़े सात इंच। बट यहाँ पर हम आठ इंच का निशान रखेंगे और जहाँ भी ऊपर से तिकोनी शेप है नीचे तक नापिए, जहाँ भी आपका आठ इंच फिक्स हो जाए वहाँ पर आपको सीधा निशान लगा लेना है। और ऊपर से दोनों साइड से नाप लीजिए कि आपका बिल्कुल ठीक आ रहा है, एक बराबर आ रहा है या नहीं। और इसके बाद में नीचे से हमें अपनी लंबाई नापनी है। तो लंबाई हम रख रहे हैं यहाँ पर जो हमारी तैयार लंबाई चाहिए वो छत्तीस इंच चाहिए। इसमें से हम दो इंच घटा देंगे तो हमारे पास चौंतीस इंच आ जाएगा। पर यहाँ पर हम पैंतीस इंच पर रखते हुए निशान लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें एक इंच छोटा रखना है अपने नेट वाले फैब्रिक से, इसको एक इंच छोटा रखना है। और ऊपर से बिल्कुल नापते हुए इस तरीके से घुमाते हुए हम पूरा राउंड में इसको देखें इस तरीके से निशान लगा लेंगे।
ये देखिए पूरे घेरे पर हमने निशान लगा लिया है और इस साइड की तरफ आपका इतना कपड़ा एक्स्ट्रा कम पड़ता है तो यहाँ पर हम बाद में जोड़ लगा देंगे। और यहाँ पर देखिए हमने बिल्कुल लंबाई का पैंतीस इंच यहाँ पर बिल्कुल निशान लगा लिया है। तो आपकी भी लंबाई का जो भी निशान है आप यहाँ पर लगा लीजिए। अब देखिए ऊपर वाली साइड की तरफ यहाँ पर हमने बिल्कुल सीधा निशान लगाया है और नीचे की तरफ हमारा गोलाई में निशान है। तो यहाँ पे भी आपको इस तरीके से हल्का सा गोलाई देनी होती है, ये देखें इस तरीके से।
और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए नीचे वाले पार्ट की भी और ऊपर वाले पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे। और जो हमने ये ऊपर से तिकोना कट किया है इसको आप अभी भी नाप सकते हैं खोलकर कि आपने बिल्कुल ठीक कट किया है या फिर नहीं। तो इस तरीके से गोलाई में नाप कर ये हमारा सोलह इंच आ रहा है, बिल्कुल हमारा परफेक्ट ये आ जाएगा। जब हम इसकी stitching करेंगे तो हाफ हाफ इंच हमारा दब भी जाएगा। और नीचे से हमने घेरे की भी देखें कटिंग कर ली है और नीचे से ये वाला जो साइड है यहाँ पर हमारा थोड़ा सा जोड़ लगता है। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको जोड़ कैसे लगाना है। जो भी आपका एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है आप वो ले लीजिए और इसके ऊपर हल्का सा आपको चढ़ाते हुए रखना है क्योंकि आधा आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा। और नीचे से बिल्कुल देखते हुए पहले आप निशान लगा लीजिए, उसके बाद में इसकी हम कटिंग कर लेंगे। ये बहुत ही आसान होती होता है इसको करना और ये आपके सारे ही अम्ब्रेला कट यानी कि अम्ब्रेला वाले सूट्स में सब में इस तरीके का जोड़ आता है क्योंकि हमने घेरा काफ़ी ज़्यादा बनाना होता है तो, तो इस तरीके से ये हमारा जोड़ लग जाएगा। और इस तरीके से हमारे फ्रंट एंड बैक दोनों साइड्स कट हो जाएंगे। इसको बीच में से सिलाई लगाकर आप जोड़ लीजिए। और ऐसे ही हमें दो पार्ट्स और कट करने हैं क्योंकि हम दो यहाँ पर लाइनिंग्स बना रहे हैं। और उसके बाद में हम अपनी can can लगाएंगे इसके ऊपर। तो देखिए ये हमारी जो can can है वो इतनी ज़्यादा चौड़ी होती है। इसको हम बीच में से पहले देखिए फोल्ड फोल्ड ही ऑलरेडी रहती है। जब आप इसे ख़रीद के लाएंगे तो ये फोल्ड रहती है। इसको हम पहले तो सबसे सेंटर से कट कर लेंगे, उसके बाद में हमें इसे दोबारा से बिल्कुल बीचों बीच में से फोल्ड करना है क्योंकि हमें इतना चौड़ा तो इसे लगाना होता नहीं है। अब इसकी दूसरी साइड की तरफ देखें, इस तरीके का ये काफ़ी ज़्यादा थिक वाला मटेरियल है, मोटा टाइप है, तो इसको हम काट करके अलग कर देंगे। किनारी वाली साइड्स को देखिए हमने कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमारे पास दो पार्ट्स ऐसे हो जाएंगे। अब इसको हम बीचों बीच में से फोल्ड करेंगे और सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने पूरे में बिल्कुल सीधी सिलाई लगा ली है। अब इसको हमें कपड़े पर लगाना है और साथ ही साथ प्लेट भी बनानी है। तो देखिए इसके नीचे वाली साइड की तरफ हमने इस तरीके से इसको मोड़ लिया है। सिंपल
थोड़ा थोड़ा हम जैसे मोड़ते हैं ना अपने कपड़े को नीचे से वैसे मोड़ लिया है। उसके ऊपर सीधी वाली साइड की तरफ, कपड़े की जो सीधी वाली साइड है उसके ऊपर हमें ये can can वाली नेट लगानी है अपनी, और नीचे से करीब दो इंच छोड़ते हुए ऊपर रखते हुए हम इसे लगाएंगे। और यहाँ पर फोल्ड करने के बाद जो हमारी can can की लंबाई आ रही है वो यहाँ पर करीब हमारी दस इंच आ रही है। तो इसी तरीके से आपको भी रखना होगा। और यहाँ पर देखें अब हमें can can लगाना स्टार्ट करना है। तो नीचे से करीब दो इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए हम यहाँ पर बॉक्स प्लीट्स बनाएंगे। सिंपल चुन्नटों वाली प्लेट नहीं बनाएंगे जैसे हम सलवारों में डालते हैं वैसी प्लेट आपको यहाँ पर नहीं बनानी, क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा फ्लफ़ी और घेर वाला दिखाना है। तो यहाँ पर हम बॉक्स प्लीट डालेंगे जो कि घेर जिससे बहुत ज़्यादा नज़र आता है, और जब आप चलेंगे तो ये इस तरीके से खुलता है तो काफ़ी सुंदर इफ़ेक्ट आता है इसमें। तो इस तरीके से पूरे घेरे पर हमें ये नेट को लगा लेना है। एंड देखिए यहाँ पर हमारी नेट ख़त्म हो गई थी, तो हमारी जो दूसरी लेयर थी नेट की मैंने वो इसमें जोड़ लिया था। उसके बाद में दूसरी लेयर को भी साथ ही साथ हम स्टिच कर रहे थे। तो इसी तरीके से पूरे घेरे पर हमें इसको लगा लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए पूरे घेरे पर हमने ये can can को लगाकर रेडी कर लिया है। और यहाँ पर टोटल हमारी छः मीटर की can can लगी है, क्योंकि हमने इसको बीच में से कट कर लिया था can can को, तो काफ़ी ज़्यादा घेर आ गया है हमारी इसमें। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इससे जो आपका lehenga है ना वो काफ़ी ज़्यादा फूला फूला सा नज़र आएगा। और जब आप चलेंगे तो देखें इस तरीके से खुलता है ये can can, तो और भी सुंदर सा इफ़ेक्ट आता है। अभी मैंने ये पूरा lehenga रेडी नहीं किया है, बट मैं आपको इसके ऊपर से दिखा देती हूँ कि ये आ, कैसा लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये can can वाली नेट को अच्छे से लपेट लिया है। उसके ऊपर जो मेरी नेट वाली can can net वाली जो लेयर है उसको लपेट के दिखाती हूँ, और आप अभी ही समझ जाएंगे कि कितना ज़्यादा इसमें घेर नज़र आ रहा है। तो ये देखें हमने इस पर ये अच्छे से लगा लिया है। और इसके बाद में आप देखेंगे ना बिल्कुल बारबी वाला इफ़ेक्ट आ रहा है इसमें। और मैंने अम्ब्रेला पर ये can can लगाया है, इसलिए और ज़्यादा घूम और और ज़्यादा घेर दिख रहा है। अगर आप सीधे कपड़े पे can can लगाएंगे तो इतना ज़्यादा घूम और घेर नहीं दिखेगा, क्योंकि काफ़ी घेर वाला हमारा यहाँ पर ये lehenga बन गया है, रेडी हो गया है। तो इस तरीके से आप भी अपना lehenga रेडी कर सकते हैं। और यहाँ पर अभी केवल हमें बेल्ट लगानी है और साथ में अपनी सारी लेयर्स को जोड़ देना है और रेडी हो जाएगा हमारा बहुत ही घेर वाला ये lehenga. और नीचे फ्रिल लगा के मैंने इसे रेडी किया है और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं, बिल्कुल प्लेन कपड़े से मैंने इसे बनाया है। प्लेन नेट से लेकर इतना ज़्यादा सुंदर एंड खूबसूरत डिज़ाइनर lehenga आप रेडी कर सकते हैं। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना ना भूलें and also share this video with your friends. मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।